रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम।
जय सियाराम दोस्तों, मैं Rama vlogs Ayodhya से स्वागत करता हूं आपका एक और श्री राम मंदिर निर्माण के लेटेस्ट वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको श्री राम मंदिर निर्माण की प्रगति तथा निर्माण कार्य से जुड़ी हर एक छोटी बड़ी जानकारी को आपके साथ शेयर करूंगा तथा ram mandir और सीएम योगी आदित्यनाथ को एक व्यक्ति ने बम से उड़ाने की धमकी दी है। सो अगर आप डिटेल्स में इन सभी बिंदुओं की जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो बने रहे वीडियो के लास्ट तक, और भले ही आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ना करें, लेकिन कमेंट बॉक्स में जय सियाराम लिखकर इस वीडियो को पूरे श्रद्धा भाव से आखिरी तक देखें तथा अपने प्रियजनों के पास शेयर जरूर करें। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, ayodhya के ram mandir में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की तैयारियां जोरों पर है। 16 जनवरी से प्राण प्रतिष्ठा से जुड़े कार्यक्रम शुरू हो जाएंगे। गर्भगृह में कौन सी मूर्ति लगाई जाएगी, यह तय करने के लिए श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट की आज बैठक हुई। बैठक के बाद ट्रस्ट के कोषाध्यक्ष गोविंद देव गिरी महाराज ने सूत्रों से बातचीत करते हुए बताया कि आज सभी सदस्यों ने मूर्तियां देखकर अपना मत सौंप दिया है। ट्रस्ट के अध्यक्ष और महामंत्री सभी सदस्यों की राय के आधार पर अगले तीन दिनों में मूर्ति का चयन कर लेंगे। उन्होंने कहा कि तीन कलाकारों ने सात महीने में मूर्तियां तैयार की हैं। सभी कलाकारों को मूर्तियों को लेकर निर्देश दे दिए गए थे, उसी के आधार पर मूर्तियां तैयार कराई गई है। ram mandir प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम 22 जनवरी को होना तय है तथा गोविंद देव गिरी महाराज ने बताया कि तीन मूर्तियों में से किस प्रतिमा का चयन किया जाए, इस मुद्दे को लेकर बैठक की गई और पहले से ही मूर्तियों के निर्माण को लेकर नीति निर्धारित की गई थी तथा हमने तीनों मूर्तियों को देखा और अपना मत अलग-अलग कागज पर सौंप दिया है। इन सारे मतों को देखने के बाद अध्यक्ष और महासचिव निर्णय करेंगे एवं निर्णय लगभग तीन दिन में हो जाना चाहिए। साथ ही तीनों कारीगरों ने अपने प्राण उड़ेलकर परिश्रम किया है। ayodhya की भूमि में उन्होंने भगवान श्री राम को रात दिन याद करके परिश्रम किया है तथा मेरा कारीगरों का ही अभिवादन करने का मन होता है। उन्होंने पूरे मन से इस काम को किया है। यह तीनों मूर्तियां कर्नाटक और राजस्थान के मूर्तिकारों द्वारा बनाई गई हैं, जिनमें कर्नाटक के गणेश भट्ट और अरुण योगीराज के साथ जयपुर के कलाकार सत्यनारायण पांडे भी शामिल हैं तथा मूर्तिकारों को मूर्ति बनाने को लेकर पहले ही निर्देश दे दिए गए थे।
तीनों मूर्तियां समान हैं और खड़ी मुद्रा में हैं। उन्होंने बताया कि मूर्तियों की लंबाई इक्यावन इंच है और दोनों हाथ आजानुबाहु हैं। साथ ही मूर्ति के बालस्वरूप होने को लेकर निर्देश दिए गए थे और तीनों ही मूर्तियां इसी प्रकार की हैं। दोस्तों, राम जन्मभूमि तीर्थ में होने वाले भंडारे के लिए जिला पंचायत अध्यक्ष राजेश मसाला ने सात मसाले की गाड़ियों को ayodhya रवाना किया है। राजेश अग्रहरी ने बताया कि पखवाड़े भर पूर्व राम जन्मभूमि तीर्थ के महासचिव चंपत राय व ayodhya के महापौर गिरीश पति त्रिपाठी मेरे घर आए थे। उन्होंने भंडारे में मसाले के सहयोग की बात कही। इस पर सभी ने आभार जताया कि यह हमारे लिए सौभाग्य की बात है तथा सोमवार को नववर्ष के पावन पर्व पर सात गाड़ियों को ayodhya धाम के लिए रवाना किया गया है तथा महासचिव चंपत राय से आग्रह किया गया है कि अगर आगे भी अनवरत भंडारे में जो आवश्यकता होगी सूचना मिलने पर दोबारा गाड़ियों को भेजा जाएगा। दोस्तों, राजेश अग्रहरी ने बताया कि भगवान की कृपा है, पहले कार सेवा का मौका मिला था तो उस समय तेईस लोगों के साथ ayodhya पैदल गया था। उस समय फोन नहीं होने के कारण घर के लोग बहुत परेशान थे। माता-पिता की इकलौती संतान था। तीन दिन तक घर चूल्हा नहीं जला था। माता ने कारसेवकों के लिए चूल्हे पर लंच पैकेट बनाया था। मैं धन्य हो गया हूँ। मुझे ram mandir में अमेठी गेट और भंडारे में सेवा करने का मौका राम जन्मभूमि तीर्थ समिति ने दिया तथा पूर्व नगर पंचायत अध्यक्ष चंद्रमा देवी ने कहा कि प्रभु श्री राम जी की कृपा से मेरे परिवार को यह अवसर मिला है, ऐसे ही सेवा का अवसर मिलता रहे। इस मौके पर रामू सिंह कसारा, पूर्व नगर पंचायत अध्यक्ष चंद्रमा देवी, हिमांशु अग्रहरी, छोटू अग्रहरी, फूलचंद्र कसौधन, हरिकेश श्रीवास्तव सहित बड़ी संख्या में लोग मौजूद रहे। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि श्रीराम मंदिर, सीएम योगी और एसटीएफ चीफ को बम से उड़ाने की धमकी दी गई है। धमका भरा ईमेल भारतीय किसान मंच के राष्ट्रीय अध्यक्ष देवेंद्र तिवारी को भेजा गया। देवेंद्र को भी मारने की धमकी दी गई है। ईमेल भेजने वाले ने खुद को आईएसआई से जुड़ा बताया है। यूपी 112 के इंस्पेक्टर की तहरीर पर सुशांत गोल्फ सिटी थाने में एफआईआर दर्ज की गई है। पुलिस के साथ एटीएस को प्रकरण की जांच में लगाया गया है। ईमेल करने वाले व्यक्ति को ट्रेस किया जा रहा है तथा एफआईआर यूपी 112 में तैनात इंस्पेक्टर सहेंद्र कुमार ने दर्ज कराया है। एफआईआर के मुताबिक देवेंद्र तिवारी ने यूपी 112 को एक शिकायत ट्विटर पर टैग की, जिसमें बताया गया कि आईएसआई जुबेर खान की तरफ से उनको 27 दिसंबर की शाम सात बजकर सैंतीस मिनट पर एक ईमेल भेजा गया, जिसमें लिखा गया कि सीएम योगी, एसटीएफ चीफ अमिताभ यश ने जीना हराम कर रखा है, तुम भी देवेंद्र तिवारी बहुत गो सेवक बने हो, इसलिए सभी को बम से उड़ा दिया जाएगा। ayodhya श्रीराम मंदिर को भी उड़ाएंगे, इसकी जिम्मेदारी आईएसआई ले रहा है।
दोस्तों, चंपत राय ने भाजपा के वरिष्ठ नेता लालकृष्ण आडवाणी और मुरली मनोहर जोशी के बारे में बताया कि अगर वह आएंगे तो हम उसी तरह व्यवस्था करेंगे जैसे घर के बुजुर्गों के लिए किया जाता है। उन्होंने जानकारी देते हुए बताया कि रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम को लेकर कोई कठिनाई ना हो, इसके लिए पुलिस और प्रशासन से लगातार बात चल रही है। प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम को लेकर पूरी ayodhya नगरी को भव्य रूप दिया जा रहा है तथा 4000 साधु संतों को निमंत्रण भेजा गया है एवं 2500 अन्य समाज, व्यापार, प्रतिभा विधाओं के लोगों को प्राथमिक निमंत्रण गया है। इन सब के रुकने आदि की व्यवस्था को लेकर काम पर होमवर्क चल रहा है तथा भोजन आदि कहाँ करेंगे उस सब की तैयारी चल रही है और 7000 लोगों को फोन, ईमेल, टेलीफोन और पोस्टल आदि के जरिए प्राथमिक निमंत्रण भेजा गया है और एक दो दिन से परमानेंट निमंत्रण देने का काम चल रहा है। तथा चंपत राय ने बताया कि हमने आम लोगों के दर्शन के लिए उनके राज्य और मौसम के हिसाब से आने को कहा है, जिसमें 45 राजनीतिक संस्थाओं के अध्यक्षों को निमंत्रण भेजा गया है। अब ये उनके ऊपर है कि उनको क्या करना है। मौसम आदि भी एक फैक्टर है। उन्होंने विपक्ष के राजनीति आरोपों पर कहा कि ये वो भी कर सकते थे, पर वो अवसर चूक गए। साथ ही ram mandir के चंदे के नाम पर फ्रॉड पर वह बोले कि हमने लोगों को आगाह किया है और 3 साल में कई बार रिपोर्ट भी लिखाई, लोगों को पकड़ा भी गया। हम अलर्ट है, पर कुछ निगेटिव ब्रेन भी काम कर रहा है। दोस्तों, प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव को ऐतिहासिक व अद्भुत बनाने के लिए देश के 5 लाख गांव में पूजित अक्षत वितरण की शुरुआत आज ayodhya से होगी। ayodhya के मातगैड़ स्थित मलिन बस्ती में पूजित अक्षत वितरण के लिए नगर प्रमुखों को दी जाएगी। इसी के साथ गांव-गांव, घर-घर में अक्षत वितरण कर 22 जनवरी को उत्सव मनाने की अपील भी की जाएगी। तथा श्रीराम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय व संघ विहिप के पदाधिकारियों की मौजूदगी में समारोह पूर्वक इस अभियान की शुरुआत करेंगे। वितरण के लिए अक्षत की एक थैली बनाई गई है, इस पर मुहर भी लगाई गई है। वितरण के दौरान इस थैली के साथ निवेदन पत्रक भी दिया जाएगा। पत्रक में 22 जनवरी को अपने आसपास के मठ मंदिरों में उत्सव, भजन, कीर्तन, हनुमान चालीसा, सुंदरकांड पाठ, आरती कर प्रसाद वितरण की अपील की जाएगी और शाम को घर पर कम से कम 5 दीप जलाकर दीपोत्सव मनाने का आह्वान भी किया जाएगा। अक्षत वितरण 1 जनवरी से शुरू होकर 15 जनवरी तक चलेगा। वहीं रविवार को सावरकर नगर समन्वय समिति की ओर से पूजित अक्षत कलश शोभा यात्रा व श्री राम दरबार झांकी यात्रा निकाली गई।
जिसका शुभारंभ उत्तर पूर्वी क्षेत्र प्रचारक प्रमुख राजेंद्र, महानगर कार्यवाह देवेंद्र, महानगर प्रचारक सुबंधु, विभाग सेवा प्रमुख बालेंद्र, प्रो विक्रमा प्रसाद ने किया। यह यात्रा सिद्धपीठ हनुमानगढ़ी सहादतगंज से निकलकर नारायण बस्ती हनुमान मंदिर पहुंची, जहां पर महिलाओं, बच्चों व बुजुर्गों ने मंगल आरती करके स्वागत किया। यात्रा के समापन के बाद भक्तों को प्रसाद वितरित किया गया। इस अवसर पर सावरकर नगर संचालक रामचेत, सह नगर संघचालक धर्मेंद्र, नगर कार्यवाह अवधेश, सह नगर कार्यवाह मनोज सिंह, सतीश चंद्र देवरस, दुष्यंत आदि मौजूद रहे।